इस बार ये दसारा कमीटी स्टार्ट हुई थी 1955 में और इसको स्टार्ट करने वाले उस समय के मसूर होटल पाल होटल के मालिक जो वक्सी राम गांधी जी हैं उन्होंने अपने भाई और पांच मित्रों के साथ इस काम की सुरुवात किया था उन्होंने और आज देखिए ये इतना फल फुल रहा है कि कुछ कहना नहीं है बाद में उनके लड़के मिश्टर तिलक राजगंदी जो कि इस कमीटी के महा सच्चूव भी थे और अभी उनकी करीब तीन-चार महीने पहले उनकी डेथ हो गई है वो हमेशा से इसके लिए एक्टिव रहे और इस बार राव अब देखी रहे हैं और कुछ जानना होता पुछें तुछ तरीके जी जी हाँ इसलिए कि हर बार कभी राजस्थानी भेसबूसा कभी पंजाबी बेसबूसा कभी बिहारी पेसबूसा इस तरह से होता था इस बार दोनों का संग्णम दिखाया गया है कि भी आधिक रूप में हर बशतर यहाँ पर गवर्नर होते हैं और से मुझ सब लोग आ रहे हैं और उनकी उपस्तिती पर्ती यह पर सुनिस्चित रहती है इस बार भी उनका जो है ना या कंफरमिशन आ गया है और वो रहेंगे इस बार रावन की लंबाई इस बार भार 80 पीट दी गई है हर बर्स के हरवा सत्र स्पीट हुआ करता था इस बार 500 पीट को जो है न बहाया गया रावन की लंबाई आपको 80 cm कि लंबाई 75 है ये कु म करन ऑब हे च्झान का 17 है अच्छा पिछले बार देखा गया था कि हवा का तेज होका आया तो रावण और मेगनाध फी गिर गय थे इस पर क्या उस तरीके की विवस्ता कैसे की गया जी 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 आपने जो सवाल किया रड़ किया उसके पहले हुआ था वो काफी बारिस होने के बज़ा से मिट्टी काफी गिली हो गई थी और उसके बज़ा से वो बास को सभालने से की उसका लोड नहीं समल सका और इसके वैसे रावन नीचे गिर गया था लेकिन इसका समुचित विवस्था कर लिया गया है इस बार जो है जहां रावन, के अंदर पूरा ढ़लाई किया गया है और उसमें लोहे का जो यह थी होता है क्या बोलते हैं उसको कसा गया है और उसी में रावन को बाधा जाता है इस बार इसलिए दो साल से बिल्कुल यह नहीं हो रहा है इस बार विश्था है रामलीला वी दिखायी जाती है, क्या-क्या रामलीला में दरखाया जाएगा ? रामलीला का कालिकरम आज नहीं होगा और ये तीन तारीक से ही रामलीला चल रहा है स्री नागाबाबा ठाकुरवारी में उसके सन्योजक हमारे प्रिंसकुमार राजू और आसु गुपता जी है और उन्हीं के देख देख में वो कारिकरम चल रहा है और आज ये कारिकरम यहां होगा कल वहां भरत मिलाब किया कारिकरम होगा और पहुंसने के बाद यहां पे उन्हीं के हातों से ही रावन का द्धन होता है बाखी के लिए पूरा गानी मदान खुला रहेगा यह सभी गेट खुले रहेंगे इसलिए कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी बहुत स्वयोग मिलता है जीला परशासन के ही कारण ये कालकरम सफल होता है वो लोग इतने प्रॉम्ट होते हैं बहुत एक्टिव रहते हैं हाई प्रोटोकल होता है जिसके वज़ास से किसी तरह की दुरगटना होनी के सम्हामना नहीं के बरावर होती है उनके पूरी टीम ल अध्जातने में अब्सक्रण को दुरगटना उनकान कर både वरिषयल के संब्रेस्टार नहीं हो सकती कि अ मेना नाम डॉक्टर धरनजे कुमार हुआ अब मैं सर्जुक सची हूँ